Hello friends, My Tasty Rasoi में आज हम बनाने जा रहे हैं Mooli ka dosa. इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी ग्रेट की हुई मूली, बेसन एक कटोरी, टमाटर कटा हुआ, तीन हरी मिर्चें कटी हुई, एक मीडियम साइज़ का प्याज है जिसे हमने काट लिया है और कुछ हरा धनिया लिया है जिसे हमने बारीक काट लिया है। अब एक बाउल में हम ये सारा सामान डालेंगे। पहले हमने बेसन लिया है, बेसन के बाद में हम इसमें लेंगे ग्रेट किया हुआ मूली, एक कटोरी है ये, कटा हुआ हरा मिर्च, प्याज, हरा धनिया और टमाटर, इनको डाल दिया है हमने। मिक्स करेंगे। और एक कटोरी मूली जो ग्रेट की हुई ली है, ये मीडियम साइज़ की दो मूली है जिसे हमने ग्रेट किया था, जो लगभग एक कटोरी के बराबर है। नमक एक चम्मच लिया है, आप स्वाद अनुसार नमक लीजिएगा। हरी मिर्च कटी हुई यूज़ की है, इसलिए यहाँ पर लाल मिर्च आधा चम्मच डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच Chat masala और एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। तीन चम्मच खट्टा दही लेना है। अब इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे पानी। एक कप पानी लेंगे जिसे हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी को डालेंगे ताकि इनमें लम्स ना बन सके। मूली से बनी यह स्वादिष्ट रेसिपी यदि आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को आप लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अभी ये पेस्ट गाढ़ा है, इसमें थोड़ा सा पानी और डलेगा। अब इसमें हम एक चम्मच गेहूं का आटा डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। मिक्स होने के बाद 10 मिनट के लिए हम इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। गैस पर एक पैन या तवा रखेंगे, उसमें हम 2 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। आप ऑयल कोई सा भी ले सकते हैं। अब इसे गर्म होने दीजिए। यहाँ पर पैन अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम मूली का बैटर लेंगे और उसे एक चम्मच की सहायता से पैन पर धीरे से डालेंगे। फ्रेंड्स, यह रेसिपी आप सुबह नाश्ते के लिए ज़रूर ट्राई कीजिए। ये झटपट बनने वाली रेसिपी है और यह बहुत ही आसान तरीके से बन जाती है, इसलिए आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी बनाने में जितनी आसान है, खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी है, इसलिए आप ये रेसिपी को ज़रूर बनाइए और कमेंट्स बॉक्स में मुझे ये ज़रूर बताइए कि ये रेसिपी आपसे कैसी बनी है।
हमारा यह डोसा एक तरफ से पक चुका है। अब हम इसे धीरे से निकाल कर पलटा लेंगे और दूसरी तरफ भी इसे पकाएंगे। इसमें हम थोड़ा सा ऑयल और डालेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने गैस की फ्लेम लो रखी है और लो फ्लेम पे ही इसे बनाया जाता है। यदि आप इस पे फ्लेम तेज़ रखते हैं तो ये ऊपर से तो पका दिखेगा, लेकिन अंदर से यह कच्चा रहेगा। और जब ये अच्छी तरह से पक जाए तो ही इसे पलटाएं। यहाँ पर इस डोसे का कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है। अब यह पूरी तरह से पक चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसी तरह से हम और भी डोसे बना लेंगे। इसमें हम पहले ऑयल डालेंगे। अब उसके ऊपर हम यह बैटर डालेंगे। यहाँ पर हमने गैस की फ्लेम लो ही रखी है। अब यहाँ पे हमने बैटर को अच्छे से डाल दिया है। चारों तरफ हमने एक बराबर इसे गोल शेप दे दिया है और अब हम इसे लो फ्लेम पे पकने देंगे। जब ये अच्छी तरह से इस साइड से सिक जाएगा तब हम इसे पलटाएंगे। ये अच्छी तरह से सिक चुका है। अब हम इसे पलटा देंगे। वाह, कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है। अब हम दूसरी तरह से भी इसे अच्छी तरह से पकने देंगे। फ्रेंड्स, दोनों तरफ से ये अच्छी तरह से पक चुका है। कितना अच्छा गोल्डन कलर है। अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से हम बाकी के सारे डोसे को तैयार कर लेंगे। को आप इन डोसों को आप खट्टी मीठी चटनी के साथ में सर्व कीजिए। खट्टी मीठी चटनी के साथ में यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ये तैयार है हमारे मूली के डोसे। खाने में बहुत ही टेस्टी लाजवाब है। आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिए। धन्यवाद।